वैसे वाक्य जिसमें कोई कुछ करने के लिए तयार होता है इसका structure है subject plus helping verb helping verb आप tense के अनुसार बदल सकते हैं plus ready, plus to, plus verb, plus others तो चलिए हम कुछ sentences के द्वारा समझते हैं वह खेलने के लिए तयार है He is ready to play मैं जाने के लिए तयार हूँ I am ready to go वे लोग आने के लिए तयार है They are ready to come सूरज बात करने के लिए तयार है सूरज is ready to talk सीमा गाने के लिए तयार है सीमा is ready to sing वह शादी करने के लिए तयार है She is ready to marry अगर आपको सचमें इंगलिस सीखना है और ऐसे वेडियो देखते रहना चाते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें Thanks for watching